प्रेंड वेलकम पेक आफ यूद्ध वीडियो इन दिस्टूट चैनल अज वीडियो में सीखते हैं एक वीडियो जो ब्रिक में अपक्सर इंटरू में पूछा जाता है तो यहां पर मैं आपको दो नंबर सो ब्रिक्स बताने जा रहा हूं ठीक है एक अपका मोडला ग्लास ब्रीक है और एक आपका इन्टर पूछा जाता है इंटरू में पूछा जाता है अगर आप से पूछ लेता है रिटाइज साइज में इसमें कितनी नंबर सो रिकॉर्मेट होती है तो इन दोनों अपको रिकॉर्मेंट बता रहा हूं जा रहा हूं दो हमारे पास इंटर नाइंटी इन तिकने उसे आपके यृव्ली वर्ट इपार्में यूज राटी के साइज जिंटी ने मुचिंगे अगर आप इंच में जानना एटो मैं ने एक वीडियो में देख था कि उन्होंने जो लिख्या हुआ था जो मोटा की ठीकना है से ृ यह आपके पास है यह आपके पास नाई इंच है इसके और इसकी तिकना है पास कि मुझजा है deeply 20.4 तो यह आपके पास है इंच 25.4 एंच को गुना करते हैं तो 2 mm क्या यह पॉसिबल है तो मोड़ गलास ब्रीक और इनर स्टेंडर ब्रीक तो चीनेस मोटर जो स्टेंडर जो चीनेस लेती है तो इसमें आप विना मोटर के साथ लेंगे तो एक जो क्यूब होता है ठीक है यह आपका क्यूब हो गई तो इसमें आप मेजरी करते हुजा रहे है तो वह ब्रीक ज्यादे आएगे विकोज आप मेजरी करने आपको चुनाई करनी है तो वह कंस्प्शन निकालना है आपको तो अगर हम 10 mm मोटर प्लस कर देते हैं तो कैसे निकालते हैं आपको यूज़ हो रहा है यह वाली ब्रीक तो इसमें टैने लेंथ बढ़ेगा और आपकी जो ब्रीथ है वह बड़ेगी तो आपका साइज आएगा ब्रीक वीद मोटर के साथ में 200 इंट एंट्टेंट्रेंट एसे ही आपका मोटर के साथ में आएगा तो साइज हमारे पास की मोटर के साथ आचुका है अब निकालना इसका शोड़ेघर में ठीक है ने को छोटा करने के लिए तो इन दिनों गुना करती हैं जिरो पॉइंट जीरो टू मीटर क्यूब वोल्व में बोल्म मयद मोटर के साथ में एक भूर्य का साइज अब निकालते हैं इसे अपके पास एन में में हैं इसको डिवाइड कर लेना आपको में मीटर में पर चूटी अगहां घर हैं टो दो में तो गुना कर लेते हैं आम रिक्वार्मेंट देखे हैं हमें निकालना है वॉल्यम ओफ वन क्वेट मेरे तो इसको ड हैं तो आपको डिवाइड कर लेगा से क्वेड और अपके पास पास अपस अपक्वेड देगे मोर्टर के साथ .μृ Когдаृ involved साट ने बॉलियू में अपने निकाला हुए तो कुप है तो यह रहता है में लिख्ञा मीटर क्यों में बिक का वह जो बिक मेंगर आपके पास चुनाई के वोल है वह यह है जिरो पॉइंट जीरो टू एट तरी कि अब इसको डिवाइड करना है जिरो पॉइंट जिरो जिरो टू अगर आपका पास वोल्यूम है वाल की और वोल्यूम है वन ब्रिक का तो सिंपल कैलकोशन निकाल लेंगे अब कितना इटेल लगए उसमें तो जीरो पॉइंट वन फाइब ले सकते हैं यह रिकॉर्मेंट आएगी एक्च्वल कि उसके बाद देखते हैं 0.0283 डिवाइड बाई 0.00255 इससे इसको डिवाइड करते हैं तो मारे पास आते है एटीन 11.0198 मतलब 019 ठीक है 098 तो यह आपके पास 11 से ज्यादा है तो 11.50 ब्रिक् बहार से मंगाते तो वह आधी ब्रीक नहीं आती है पूरी ही ब्रिक्स आती तो इसको आप 12 लेड़ लेज़िये ए अगर यह फूरें 14.1 isleeed ठीक है यह आपके पर पूरेंट है आपके प्टर c salty ने ओर्याओं और consumption आपके पास पूछता है तो consumption 14.11.50 तो 14.50 ओके तो आपको यह concept किलिए हो गया होगा तो thanks for watching इस वीडियो बने हमाई साथ तो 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 आपको लिए नेस्ट वीडियो में बाई बाई